दिल्ली में इस वक्त नीति आयोग की मीटिंग चल रही है। प्रधानमंत्री मोदी बैठक की अध्यक्षता कर रहे हैं और बैठक में अरविंद केजरीवाल और mamta banerjee समेत 7 राज्यों के मुख्यमंत्री शामिल नहीं हैं। तस्वीर इस वक्त आपके सामने है। नीति आयोग की यह बैठक शुरू हो चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसकी अध्यक्षता कर रहे हैं और सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों को इसमें शामिल होना था, लेकिन 7 राज्यों के मुख्यमंत्री इसमें शामिल नहीं हैं, जिसमें mamta banerjee हैं, अरविंद केजरीवाल हैं, भगवंत मान हैं, केसीआर हैं। इसके अलावा यदि हम बात करें राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं। तस्वीरें इस वक्त आपके सामने हैं। 2047 का मिशन, भारत का विजन और साथ ही साथ किस तरीके से लोकतंत्र को मजबूत किया जा सकता है, एमएसएमई सेक्टर को मजबूत किया जा सकता है, महिलाओं का सशक्तिकरण हो या फिर हेल्थ सेक्टर में डेवलपमेंट हो, न्यूट्रिशन जैसे अहम मुद्दों को लेकर ये नीति आयोग की बैठक चल रही है, जिसकी अध्यक्षता खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं। कैबिनेट मिनिस्टर्स भी इस मीटिंग में मौजूद हैं। एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस वक्त आप india tv पर देख रहे हैं। नीति आयोग की यह बैठक, सभी राज्यों के मुख्यमंत्री इसमें शामिल हैं। सिर्फ 7 राज्यों के मुख्यमंत्री इस बैठक में हिस्सा नहीं ले रहे हैं, जिसमें बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar भी हैं, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamta banerjee भी हैं, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान भी इसमें शामिल हैं। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar नीति आयोग की बैठक में शामिल नहीं हैं। nitish kumar ने बहिष्कार की क्या वजह बताई, वो आपको सुनाते हैं।
नीति आयोग में तो अगर जाते तो आप लोगों को पता चलता कि हमने जितनी बात कही। हम तो फिर इस चीज को रेज करने वाले थे कि विशेष राज्य का दर्जा बिहार को क्यों नहीं दिया। और बताइए, जाति आधारित जनगणना जो केंद्र ने 11 में किया, आपको करना चाहिए था, और हम लोगों ने अपने राज्य में किया तो इस पर तरह तरह का बात क्यों आ गया है? तो इस सब चीज को, और दूसरी बात है कि कितना भी जो डेवलपमेंट के लिए जो मिलना चाहिए और जो पहले होता था उस हिसाब से कोई डेवलपमेंट के लिए तो केंद्र का वो मदद नहीं मिल रहा। हाँ, तो इसलिए इन सब चीजों पर जो बात कहते रहे हैं वो तो फिर कहते।
प्रधानमंत्री नीति आयोग की बैठक कर रहे हैं तो उनकी पार्टी के बड़े-बड़े नेता 9 साल के उनके कार्यकाल पर मेगा अभियान चला रहे हैं। मोदी सरकार का 9 साल कितना बेमिसाल रहा, मोदी एक-एक फैसला कितना कमाल दिखा रहा है, इसे प्रमोट करने के लिए bjp ने एक मेगा प्लान तैयार किया है। उपलब्धियों का प्रचार प्रसार करने के लिए जबरदस्त तैयारियां की गई है। अलग-अलग शहरों में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मोदी सरकार का रिपोर्ट कार्ड जारी किया जा रहा है ताकि 2024 में लगातार तीसरी बार मोदी सरकार बन सके। सरकार के इस अभियान के खिलाफ कांग्रेस भी एक्शन में है। कांग्रेस ने bjp से आज 9 सवाल पूछे हैं।
पूरे अभियान के दौरान देश भर में 45 से 55 बड़ी रैलियां आयोजित की जाएंगी और इनमें से आधा दर्जन से ज्यादा रैलियों को pm modi खुद संबोधित करेंगे। अमित शाह सरकार के 9 साल पूरा होने पर 9 साल की सेवा, सुशासन और गरीब कल्याण पर एक राष्ट्रीय कॉन्क्लेव के उद्घाटन सत्र में संबोधन देने वाले हैं। 31 मई से शुरू होने वाले महाअभियान के दौरान 9 दिनों तक 9 विषयों को नियमित रूप से ट्रेंड करने की योजना है। इनमें प्रमुख रूप से 9 निधि, 9 शक्ति, 9 धाम, 9 रत्न और 9 निर्माण जैसे विषयों को प्राथमिकता से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ट्रेंड करवाया जाएगा। bjp के मेगा अभियान के बीच कांग्रेस ने मोदी सरकार से 9 सवाल पूछे हैं, जिसका bjp ने करारा जवाब दिया है।
जब हम आपसे पिछले 9 साल का हिसाब मांगते हैं तो आप अब 900 साल पीछे मत ले जाइए इतिहास में कि 900 साल पहले ये हुआ था, 800 साल पहले ये हुआ था, 700 साल पहले ये, किसी को कोई रुचि नहीं। सब यह जानना चाहते हैं कि पिछले 9 साल में आपने क्या किया। जो पेट्रोल 60 रुपए लीटर आपको उस वक्त महंगा दिखता था, आज वो 100 में बेचते हुए कहते हो कि साहब श्रीलंका में देखो कितने में बिक रहा है, पाकिस्तान में कितने में बिक रहा है। 400 रुपए का सिलेंडर यहां 1200 में बिकता है तो आप पलट कर कहते हो कि श्रीलंका में 2000 का बिक रहा है, पाकिस्तान में 2000 का बिक रहा है। ये स्तर बना दिया आपने मेरे देश का।
हताश कांग्रेस पार्टी इस बात को आज भी स्वीकार नहीं कर पाई कि कांग्रेस के राज में अर्थव्यवस्था की दृष्टि से भारत की जीडीपी 111 लाख करोड़ के आसपास थी। आज भारत की जीडीपी 272 लाख करोड़ से ज्यादा हो गई। जिस गरीब किसान को कांग्रेस ने मोहरा बनाकर वर्षों वर्ष अपनी राजनीति के लिए इस्तेमाल किया, अब ऐसे 11 करोड़ से भी ज्यादा किसान सालाना मोदी सरकार में 6000 रुपए अपने बैंक के खाते में पाते हैं। मोदी सरकार में 30 करोड़ से भी ज्यादा सॉइल हेल्थ कार्ड अब तक देश के किसानों को उपलब्ध कराए गए। ये भी कहना उचित होगा कि प्रति क्विंटल गेहूं में 775 रुपए की बढ़त, चावल पर 730 रुपए की एमएसपी की बढ़त कांग्रेस को नहीं सुहाएगी।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।